जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका quality education के इस बेहतरीन learning and life changing YouTube platform पर। दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं सितंबर माह का current affairs, और वो भी अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय क्रम का। देखो, आपके राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर जो भी current affairs के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, सारे के सारे प्रश्न मात्र इस एक ही क्लास के अंदर डिस्कस हो जाएंगे। आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, अगर आपके एग्जाम में अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय समसामयिकी लिखा हुआ है तो आपको ये जो सीरीज अपनी चल रही है सीरीज को ज्वाइन कर लेना है। अभी मैं सितंबर महीने की करवा रहा हूँ, आगे अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर आगे के महीनों की भी करवाता रहूंगा और दो चार दिन के अंदर आपके पीछे के महीनों की भी एक एक करके आती रहेगी। यानी कि अपन दो हज़ार चौबीस का पूरा current affairs कंप्लीट कर लेंगे। एक क्लास में अंतर्राष्ट्रीय राष्ट्रीय पूरा कवर हो जाएगा और एक क्लास में राजस्थान पूरा कवर हो जाएगा। और अपन इसको क्लियर करने वाले हैं दोस्तों एमसीक्यूज की मदद से। मोस्ट इंपोर्टेंट जो एमसीक्यूज आपके सितंबर महीने के अंदर बन सकते हैं, क्योंकि मैं आपके जो जिन साथियों ने वीडियो कोर्स ले रखा है आपको पता है कोर्स के अंदर मैं कंप्लीट आपके current affairs पढ़ा रहा हूं, जिसमें एक महीने की पांच क्लास में आपको कवर करवाता हूं, उसमें पूरी की पूरी थ्योरी पढ़ाता हूं। आपके सामने जो मैं एमसीक्यूज लेके आया हूं उस थ्योरी में से एमसीक्यूज बना करके लाया हूं और इसमें एक ही एमसीक्यूज के चारों ऑप्शन ऐसे रखे हैं जिन ऑप्शन के माध्यम से सितंबर माह का पूरा करंट अफेयर आपका कवर हो जाएगा। तो बिना देरी किए शुरुआत करते हैं, चलो आ जाओ। आज का अपना पहला प्रश्न दोस्तों, वैश्विक नवाचार सूचकांक दो हज़ार चौबीस में भारत किस स्थान पर रहा है? सबसे पहली बात, जब कभी भी आप किसी प्रश्न को देखते हैं, अगर आप एग्जाम में बैठे हुए हैं और तब आप प्रश्न को देख रहे हैं, तब तो क्या करना है, आपको प्रश्न को केवल इस नजरिए से पढ़ना है कि आपको उसका उत्तर देना है। लेकिन जब आप तैयारी कर रहे हैं उस टाइम में आप किसी भी सवाल को पढ़ें तो उस सवाल को पढ़ते टाइम आपके दिमाग के सारे के सारे इंडिकेटर्स ऑन हो जाने चाहिए और हर एंगल से, हर एस्पेक्ट से उस सवाल को आपको देखना है कि यहां से एग्जाम में और क्या पूछा जा सकता है। तो देखो, बात करिए इसने वैश्विक नवाचार सूचकांक दो हज़ार चौबीस की। क्या है वैश्विक नवाचार सूचकांक? नाम से पता चल रहा है Sir, ग्लोबल लेवल पे जो इनोवेशन किया जाता है, नवाचार किया जाता है, उसकी एक सूची दी गई है। ये सूची किसके द्वारा दी गई है? किसी ना किसी इंटरनेशनल संस्था के द्वारा दी गई है। अच्छा दोस्तों, एक बात और ध्यान रखना, आप लोग अगर चाहते हो कि क्लास में पढ़ाया हुआ हाथों हाथ आपको याद हो जाए तो पेन कॉपी साथ में लेकर के बैठ जाना। जो जो चीजें मैं बता रहा हूं, जैसे मैंने वैश्विक नवाचार सूचकांक बताया, ऊपर लाइन में लिखो वैश्विक नवाचार सूचकांक, उसको गोला करो इस तरीके से, इसको गोला करके इसमें से ऐसे तीर निकाल निकाल के मैं जो जो चीजें आपको बताता जाऊं उन चीजों को नोट करते जाना। क्लास के अंदर हाथों हाथ चीजें आपको याद होती रहेगी। देखो, जो वैश्विक नवाचार सूचकांक है इसके बारे में पूछा है कि भारत किस स्थान पर रहा है, यानी कि भारत की रैंक पूछी है, चार रैंक, कौन सी रैंक रही है कमेंट बॉक्स में आप मुझे कमेंट करके बताओ। तब तक मैं आपके थोड़ी से कॉन्सेप्ट क्लियर कर देता हूं। ये जो वैश्विक नवाचार सूचकांक है, सबसे पहली बात तो किसी ना किसी ग्लोबल आपके संगठन है उसके द्वारा जारी किया जाता है। इस ग्लोबल संगठन का नाम है वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन, जिसको बोलते हैं डब्ल्यू I P O. अगर इसे आप हिंदी में कहना चाहो तो वैश्विक बौद्धिक संपदा संगठन आप कह सकते हो, वैश्विक बौद्धिक संपदा संगठन।
साथ के साथ छापते जाओ कॉपी के अंदर। वैश्विक बौद्धिक संपदा संगठन, ये जो संगठन है क्या करता है, ये वैसे बहुत सारे काम करता है, लेकिन बहुत सारे कामों में एक काम इसका ये भी है, ये फिगर आउट करता है वर्ल्ड वाइड की कौन कौन से देश ऐसे हैं जो इनोवेशन के मामले में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, यानी कि उनके अंदर नया अगर नवाचार कुछ हो रहा है तो वो कौन से देश के अंदर कितना बढ़िया तरीके से हो रहा है। और ये जो वैश्विक नवाचार सूचकांक है, सबसे पहली बात टोटल एक सौ तैंतीस कंट्रीज के बीच में जारी किया गया है और इसमें भारत की कौन सी रैंक है साथियों, थर्टी नाइन्थ रैंक है। आप कहोगे सर भारत की थर्टी नाइन्थ रैंक है तो फर्स्ट रैंक किसकी है हमें ये भी बता दो, तो आ जाओ जान लो फर्स्ट रैंक किसकी है दोस्तों। इसमें फर्स्ट रैंक रहने वाली है आपकी स्विट्जरलैंड की। जो आपका स्विट्जरलैंड है एक यूरोपियन कंट्री है, इस स्विट्जरलैंड की दोस्तों कौन सी रैंक है, फर्स्ट रैंक है। अच्छा, यहाँ वैश्विक नवाचार सूचकांक से और क्या चीज पूछी जा सकती है, बेसिकली एक तो यही है कौन इसको जारी करता है, भारत की रैंक क्या आई है, प्रथम रैंक क्या आई, प्रथम रैंक कौन से देश की आई है, ये तीन चीजें यहाँ से आपके इंपॉर्टेंट बनती है, तो ये ध्यान रखना है आपको। देखो अब आपके सामने एक इमेज भी लगा रखी मैंने। बेसिकली ये इमेज लगाने के पीछे सबसे बड़ा रीजन है आप लोगों की इन्फोग्राफिक मेमोरी डेवलप करना, क्योंकि मैं खुद जब पढ़ता हूँ मुझे इमेजेस और टेक्स्ट दोनों को मैं साथ में मिला करके देखता हूं, चीजें जल्दी याद होती है। आप लोग भी जल्दी अगर चीजों को याद करना चाहते हो, क्योंकि देखो दोस्तों क्या होता है कि हम किसी भी चीज को पढ़ रहे होते हैं तो अपने फोकस का लेवल जितना ज्यादा बढ़ा हुआ होगा, जितना इंटेंस अपना फोकस होगा, चीजें उतनी ही फटाफट हमें याद होगी और लंबे टाइम तक याद रहेगी। तो फोकस, इंटेंस फोकस डेवलप करने के लिए आपकी जो पांच इंद्रियां हैं, आपका आपकी आंखें हैं, नाक है, कान है, आपकी जिह्वा है, आपकी त्वचा है, पांचों इंद्रियों को एक ही जगह पर लगा देना है अगर आपको फोकस को बढ़ाना है। सपोज that अभी आप क्लास अटेंड कर रहे हो, कानों से सुन रहे हो मैं जो बोल रहा हूं, आंखों से देख रहे हो इमेजेस के माध्यम से कि हाँ ये चीज ऐसे है, ये चीज ऐसे है, और मैं जो चीजें बोल रहा हूं जुबान से मन में दोहराते रहो और पेन से जब कॉपी के अंदर लिखते भी रहोगे साथ के साथ के अंदर सारी की सारी इंद्रियां आपकी एक जगह काम करेगी, फोकस आपका इंटेंस लेवल का होगा, चीजें आपको फटाफट याद होगी, लॉन्ग टाइम तक याद रहेगी। इसमें देखो क्या चीज आपको ध्यान रखनी है, इंडिया रैंक्स थर्टी नाइन, इंडिया की थर्टी नाइन्थ रैंक आई है। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स बताई दिया आपको मैंने, डब्ल्यू I P O के द्वारा, वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा जारी किया जाता है। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो बात बोल रहा है दोस्तों, ये इधर आ जाओ, देखो इंप्रूव्ड ग्लोबल रैंक, भारत की जो रैंक है ना साथियों, ग्लोबल रैंक वो इंप्रूव हुई है। कैसे इंप्रूव हुई है? साल दो हज़ार पंद्रह के अंदर भारत की रैंक हुआ करती थी इक्यासी, दो हज़ार पंद्रह में भारत की कौन सी रैंक हुआ करती थी साथियों, इक्यासी फर्स्ट रैंक थी। और अभी चल रहा है आपका साल दो हज़ार चौबीस, दो हज़ार चौबीस के अंदर भारत रैंक पे आ गया थर्टी नाइन्थ पे, यानी कि इनोवेशन के मामले में इंडिया आपका बहुत अच्छा काम कर रहा है, इंडिया की ग्रोथ बहुत अच्छी हो रही है। इस वजह से इंडिया को इन्होंने टॉप परफॉर्मर भी बोला है। टॉप परफॉर्मर किस भी आप पे बोला कि आपकी जो इंडिया की अड़तीस लोअर मिडिल इनकम इकोनॉमीज है, यानी कि लोअर मिडिल इकोनॉमीज है, उनके अंदर इंडिया जो है वो फर्स्ट रैंक पे है, उन कंट्रीज के अंदर इंडिया प्रथम पायदान पे आता है। ठीक है दोस्तों, तो ये आपके इनोवेशन इंडेक्स के बारे में सारी की सारी जानकारी थी, कॉपी में छाप के रख लेना जो जो इंपॉर्टेंट चीजें बन सकती है। दूसरी बात आ जाओ क्वाड शिखर सम्मेलन।
क्वाड शिखर सम्मेलन का आयोजन सितंबर दो हज़ार चौबीस माह में कहां पर किया गया, यह आपसे पूछा है। पहली बात दिमाग की घंटी बजनी चाहिए, क्वाड होता क्या है? क्वाड होता है चार देशों का ग्रुप। क्या होता है? चार देशों का ग्रुप है आपके। क्वाड शिखर सम्मेलन की बात करूं दोस्तों मैं, क्वाड होता है आपके चार देशों का समूह। अच्छा, इस क्वाड के अंदर चार देश कौन कौन से होते हैं? चार देशों में एक है आपका प्यारा भारत, दूसरा है आपका कौन? जापान, then उसके बाद एक देश है आपका इसमें अमेरिका, और अमेरिका के साथ में एक देश और है दोस्तों जिसका नाम है आपके क्या? ऑस्ट्रेलिया। यानी कि इन चार देशों ने मिलकर के एक समूह बना रखा है और ये समय समय पर इन्हीं चारों देशों में से किसी ना किसी जगह पर अपनी बैठकें करते रहते हैं। उन बैठकों में ये डिसाइड करते हैं कि हमारा जो रीजन है, हमारा जो एरिया है, उस एरिया के अंदर हमें कैसे शांति स्थापित करनी है, कैसे हमें आपस में अपने ट्रेड्स को बटाना है, कैसे आपस में मिलकर के अपना डेवलपमेंट करना है। तो ये जो क्वाड शिखर सम्मेलन है इसका आयोजन कब किया गया आपको पता चल गया, सितंबर दो हज़ार चौबीस में किया गया। कहां किया गया ये पूछ रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है Japan, America, U A E, Singapore. U A E और सिंगापुर के अंदर तो इसका आयोजन होने का कोई औचित्य बनता ही नहीं है, क्योंकि चारों देशों में सदस्य कौन कौन है मैंने आपको बता दिया, इन चार में से कहीं ना कहीं पे होना था। तो इसका आयोजन हाल ही में कहां पर किया गया साथियों? अमेरिका के अंदर किया गया। एक जो महत्वपूर्ण बात आपको यहां से ध्यान रखनी है, इस क्वाड शिखर सम्मेलन का साल दो हज़ार चौबीस में जो सम्मेलन हुआ है इसके ऊपर थोड़ा कंफ्यूजिंग एक सवाल है, क्योंकि मैं जब आपकी ये कंटेंट तैयार कर रहा था मेरे सामने एक चीज आई, मुझे लगा आपको वो कंफ्यूज कर सकती है, इसलिए मैं क्लियर कर देता हूं। पहली बात तो क्वाड सम्मेलन का अगर आपसे संस्करण पूछे साथियों, क्या पूछे इसका अगर संस्करण पूछे कि क्वाड सम्मेलन का कौन सा संस्करण है ये, डायरेक्ट ये पूछे तो आप क्या बताओगे? सिक्स्थ नंबर का संस्करण है, छठा इसका संस्करण है। अगर आपसे बात ये पूछे कि ये जो क्वाड शिखर सम्मेलन है इसका ये व्यक्तिगत संस्करण कौन सा है या कौन सा व्यक्तिगत सम्मेलन है, व्यक्तिगत सम्मेलन का मतलब क्या होता है साथी? व्यक्तिगत सम्मेलन का मतलब होता है कि ये जो आपकी चार कंट्रीज है, इन चारों कंट्रीज के जो लीडर्स है, इनके जो प्राइम मिनिस्टर्स या फिर इनके जो प्रेसिडेंट्स है, वो आपस में मिलकर के बैठ करके वार्ता करते हैं, उसको व्यक्तिगत सम्मेलन बोलते हैं। तो व्यक्तिगत सम्मेलन कौन से नंबर का था? ये फोर्थ नंबर का था। और अगर ऐसे बात करें कि क्वाड शिखर सम्मेलन का कौन सा संस्करण था, तो वैसे छठा संस्करण था। अच्छा, और क्या ध्यान रखना है आपको यहाँ से, एक चीज और जो इंपॉर्टेंट ध्यान रखने की है कि ये जो क्वाड शिखर सम्मेलन है साल दो हज़ार सात के अंदर जापान के एक पी एम हुआ करते थे साथियों, उन पी एम का नाम क्या था? शिंजो आबे। क्या नाम था? शिंजो आबे नाम के एक व्यक्ति हुआ करते थे जो कि जापान के पी एम हुआ करते थे। इन शिंजो आबे की पहल के आधार पर ही ये क्वाड शिखर सम्मेलन बनाया गया था। यानी कि इन्होंने उस टाइम में तीन देशों का एक समूह बनाया था, उसमें बाद में फोर्थ कंट्री जुड़ करके वर्तमान में चार देश आपके हो गए। और शिंजो आबे की ही पहल है साल दो हज़ार सात की। साल दो हज़ार सात में आपके क्वाड शिखर सम्मेलन जो है, इसकी क्वाड शिखर सम्मेलन के लो या क्वाड जो ग्रुप है उसकी स्थापना की गई थी किसके द्वारा? शिंजो आबे के द्वारा।
एक चीज और आ जाओ साथियों, आपके सामने यहाँ पर एक यू ए ई जो नाम का देश है, जिसको आप बोलते हो यूनाइटेड अरब अमीरात, दुबई जिसकी राजधानी है। इस दुबई के अंदर हाल ही में आपके फिल्म फेस्टिवल भी आयोजित किया गया था। तो ये जो यू ए ई है साथियों, इस यू ए ई ने हाल ही में एक बराक परमाणु संयंत्र नाम से परमाणु संयंत्र अपने पास स्थापित किया है। अगर आपसे एग्जाम में पूछे बराक परमाणु संयंत्र का संबंध कहाँ से है, तो ये आपका जो बराक परमाणु संयंत्र है सितंबर माह के अंदर ही इसको स्टेब्लिश किया गया है। कहां पर? यू ए ई के अंदर। ठीक है दोस्तों, तो I hope यहाँ से सारी चीजें आपको क्लियर हुई होगी। एक मैं आपके सामने इमेज लेके आया हूँ, ये इमेज थोड़े से डाउट्स आपके और क्लियर कर देगी। क्वाड जो समूह है साथियों आपके, इस क्वाड के अंदर कौन कौन से कंट्रीज है इधर देख लो। एक आपका प्यारा भारत है, दूसरा आपका जापान है, तीसरा आपका अमेरिका है एंड फोर्थ नंबर पे ऑस्ट्रेलिया है। यानी कि ये जो चार कंट्रीज है ये क्वाड के मेंबर्स है। एक आपका इंडिया हो गया, एक जापान हो गया, एक यू एस ए हो गया और एक ऑस्ट्रेलिया हो गया। आप आपके अकॉर्डिंग कोई ट्रिक बनाना चाहो तो ट्रिक भी बना लेना इसकी, जैसे आ, कुछ खास मुझे तो दिख नहीं रहा, आपके कोई ट्रिक दिमाग में बैठे तो बना लेना ताकि आप याद रख सको। वैसे याद रखने की जरूरत है नहीं। ये आपके इंडियन ओशियन है, ये आपके पैसिफिक ओशियन है, प्रशांत महासागर और हिंद महासागर। ऐसा बोला जाता है साथियों कि ये जो क्वाड ग्रुप है आपका, इंडो पैसिफिक जो आपका रीजन है, हिंद प्रशांत का जो ये क्षेत्र है, इस क्षेत्र के अंदर शांति बनाए रखना, इस क्षेत्र के अंदर डेवलपमेंट का काम करना, इस क्षेत्र के अंदर आपस में व्यापार को बढ़ाने का काम करता है कौन? आपका ये क्वाड ग्रुप। तो मैप के माध्यम से आपको ध्यान रहेगा क्वाड के अंदर चार कंट्री कौन सी है, ट्रायंगुलर बना लेना आप, आपको अगर इतना सा ध्यान है वर्ल्ड के मैप के अंदर कौन कौन सा कॉन्टिनेंट, ये आपका जो है उत्तरी अमेरिका कॉन्टिनेंट, ये दक्षिण अमेरिका है, ये आपका जो है पूरा का पूरा एशिया कॉन्टिनेंट है, इधर आपका अफ्रीका कॉन्टिनेंट आ जाता है और ये आपका यूरोप कॉन्टिनेंट है। तो आपके एशिया कॉन्टिनेंट और इसके अलावा ये पूरा का पूरा ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप तो अलग ही है, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप से पूरा का पूरा एक देश ही बन रहा है आपका। ये चार जो कंट्रीज है आपके किसके, क्वाड के मेंबर्स है। आगे देखो, राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक दो हज़ार चौबीस। मैं पहले आपके सामने सारे के सारे सूचकांक के जो सवाल है वो लेके आया हूं, यहां से आपकी सारी की सारी चीजें क्लियर हो जाएगी। ये जो राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक है, इस सवाल को पढ़ते ही दिमाग में घंटी बजनी चाहिए कि यार ये तो ऐसा सूचकांक है जो क्या करता है, राज्यों के अंदर जो आपके फूड सेफ्टी है उस फूड सेफ्टी के लिए कोई ना कोई इंडेक्स जारी किया जाता है। अच्छा, ये इंडेक्स जारी किसके द्वारा किया जाता है, आ जाओ थोड़ा सा ये बता देता हूं। ये इंडेक्स जारी किया जाता है दोस्तों फसाई के द्वारा। फसाई क्या है? फसाई है आपका food safety and standard authority of India, food safety and standard authority of India. साथ के साथ छापते जाओ कॉफी के अंदर, Food safety and standard authority of India है फसाई जिसको कहते हैं। आपने बहुत सारे ऐसे खाद्य प्रोडक्ट्स देखे होंगे जिनके ऊपर फसाई का टैग लगा हुआ आता है। आप चाहे कुरकुरे खाते हैं, चाहे आप दूध की थैली लेके आते हैं, है ना, जो रूम पे रहने वाले साथी है, अब कभी दूध की थैली लाओ या बिस्किट लाओ, उसके ऊपर देखना F S S A I लिखा हुआ दिखेगा। फसाई का मतलब है food safety and standard authority of India. ये क्या करती है, ये साथियों अप्रूवल देती है कि आपके द्वारा जो खाद्य प्रोडक्ट बनाया गया है, जिसको आपने पैकेट में पैक करा है, ये जो खाद्य बनाया गया प्रोडक्ट है ये क्या है, ये स्वस्थ है, यानी कि इसके अंदर किसी तरह की मिलावट नहीं है, उसको वेरीफाई करने का काम ये करती है फसाई। और इस फसाई ने हाल ही में साथियों आपके लिस्ट जारी करी है, जिसके अंदर आपका जो केरला है ना साथियों, ये केरला इस खाद्य सुरक्षा सूचकांक के अंदर फर्स्ट नंबर पे है। पहले नंबर पे कौन सा है? केरला। यही आपसे पूछा कि कौन से राज्य की रैंक प्रथम है, तो रैंक प्रथम किसकी आई है? केरला की आई है। तमिलनाडु की ऑप्शन में इसकी सेकंड रैंक आई है और जम्मू कश्मीर की थर्ड रैंक आई है। ये चीजें भी आपको ध्यान रखनी है, केरल के अंदर पाई जाती है। अच्छा दोस्तों देखो, जो भी मेरे साथी ऐसे हैं जो quality education के प्लेटफॉर्म से जुड़े हुए हैं या फिर जुड़ना चाहते हैं, आपको नहीं पता हो मैं बता दूं, quality education का अपना जो प्लेटफॉर्म है, एक ये छोटी सी आपके लिए इन्फॉर्मेशन है। अपन quality education के प्लेटफॉर्म पे राजस्थान के सभी भर्ती परीक्षाओं की, चाहे आपका आर एस है, चाहे patwar है, चाहे vdo है, चाहे labassitant है, हर एग्जाम के लिए वीडियो कोर्सेज और टेस्ट सीरीज उपलब्ध है। और आप लोगों के लिए जानकारी क्या है, महत्वपूर्ण जानकारी यह है कि अभी वर्तमान में सभी वीडियो कोर्सेज और टेस्ट सीरीज पर साथियों सत्ताईस परसेंट की आपको छूट मिल रही है। अगर आप कूपन कोड यूज करते हो दिवाली सत्ताईस, तो इस कूपन कोड को लगाते ही सीधा इंस्टेंट सत्ताईस परसेंट का आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। और एक दूसरी बात और ध्यान रखना, जो भी साथी आर एस की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए सुपर थर्टी का जुनून बैच अवेलेबल है मात्र नौ हजार नौ सौ निन्यानवे की प्राइस पे। कोई सा भी वीडियो कोर्स आप लेते हो उसके साथ में टेस्ट सीरीज आपको बिल्कुल निःशुल्क मिलती है। तो ये आप लोगों के लिए एक सूचना थी कि अभी दिवाली का टाइम चल रहा है तो ऑफर है, अगर आप वीडियो कोर्स से जुड़ना चाहते हो, हमारी बेहतरीन फैकल्टी से सारा कंटेंट सिस्टमेटिक ढंग से एक साथ पढ़ना चाहते हो, जुड़ सकते हो। अभी ऑफर चल रहा है, अभी आप लोगों के पास अच्छा मौका है। चलो आ जाओ अपने नेक्स्ट प्रश्न पे। सर्वश्रेष्ठ पर्यटन ग्राम प्रतियोगिता, ये बात कर रहा है किसकी? पर्यटन ग्राम प्रतियोगिता की। तो जो सर्वश्रेष्ठ पर्यटन ग्राम प्रतियोगिता दो हज़ार चौबीस है, इस प्रतियोगिता के अंदर वाइब्रेंट विलेज श्रेणी में विजेता गांव कौन सा रहा है? पहली बात तो आपको ये ध्यान रखना है कि सर्वश्रेष्ठ विजेता ग्राम प्रतियोगिता है क्या। इस प्रतियोगिता के अंदर बेसिकली साथियों देखो, जो आपके पर्यटन के हिसाब से गांवों को चुना गया और उन गांवों को पुरस्कार दिया गया है कि पर्यटन के क्षेत्र में आप अच्छा काम कर रहे हो। पर्यटन के क्षेत्र में भी तीन श्रेणियां, एक आपकी वाइब्रेंट श्रेणी है, दूसरी आपकी कृषि की श्रेणी है और तीसरी आपकी साहसिक पर्यटन की श्रेणी, यानी कि साहसिक पर्यटन, कृषि पर्यटन और वाइब्रेंट विलेज। इन तीन श्रेणियों के अंदर जो है पुरस्कार दिए गए हैं। और पुरस्कार कब दिए गए हैं? ये पुरस्कार दिए गए हैं दोस्तों सत्ताईस सितंबर को। सत्ताईस सितंबर को ही क्यों दिए गए आप कहोगे सर, नई दिल्ली के अंदर दिए गए हैं सत्ताईस सितंबर को। सत्ताईस सितंबर को आपके विश्व पर्यटन दिवस मनाया जाता है दोस्त, ये ध्यान रखना है आपको। विश्व पर्यटन दिवस के बारे में भी अगर आपसे पूछ ले कब मनाया जाता है, यह आपका विश्व पर्यटन दिवस मनाया जाता है सत्ताईस सितंबर को। इस वजह से सत्ताईस सितंबर को पुरस्कार दिए गए हैं। एक आपका वाइब्रेंट विलेज श्रेणी है, एक आपकी मैंने बताया पर्यटन की कृषि पर्यटन की श्रेणी है और एक आपकी कौन सी है, एक आपकी साहसिक पर्यटन की श्रेणी। इन तीन श्रेणियों में आपसे वाइब्रेंट विलेज के अंदर पूछा है तो वाइब्रेंट विलेज श्रेणी में दोस्तों दो गांवों को मिला है, जिसमें एक आपका गुंजी गांव है, दूसरा गुंजी के साथ में गांव है कौन सा, हरसिल गांव।
अच्छा, ये हरसिल गांव और गुंजी गांव को तो कौन सी श्रेणी में, वाइब्रेंट विलेज की श्रेणी में मिला है। एक आपका जखोल गांव है, इस जखोल गांव को कौन सी श्रेणी में मिला है, इसको मिला है साहसिक पर्यटन की श्रेणी में। ध्यान रखना, साहसिक पर्यटन की श्रेणी में। यहाँ पर आपसे जैसे देखो जखोल गांव पूछा है ना, वैसे ही साहसिक पर्यटन की श्रेणी पूछ सकता है, या फिर ये आपके साहसिक पर्यटन की श्रेणी, या फिर आपसे पूछ ले सूपी गांव, सूपी गांव को कौन सी श्रेणी में मिला है, इसको मिला है कृषि आधारित पर्यटन की श्रेणी में। तो कृषि पर्यटन की श्रेणी में जो है कौन सा पुरस्कार सर्वश्रेष्ठ पर्यटन ग्राम प्रतियोगिता में पुरस्कार मिला है, सूपी गांव को। और एक बात याद रखना, ये चारों के चारों गांव आपके कहाँ के हैं, उत्तराखंड राज्य जो आपके भारत के उत्तरी के अंदर अलकनंदा नंदा देवी जहां पर स्थित है आपके, वहां पर इस गांव के चारों गांवों को, इस उत्तराखंड के चारों गांवों को दिया गया है। अब देखो आप लोगों के सामने इसकी भी मैं एक इमेज लेके आया हूं, इसको थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। ये एक आपका हरसिल गांव है जो कि वाइब्रेंट विलेज है, दूसरा आपका गुंजी गांव है, ये भी वाइब्रेंट विलेज है। इन दोनों को वाइब्रेंट विलेज श्रेणी में मिला है। जखोल गांव को साहसिक श्रेणी के अंदर और सूपी गांव को कृषि आधारित पर्यटन के अंदर क्या मिला है, पुरस्कार मिला है। कौन सा पुरस्कार, बेस्ट टूरिज्म विलेज का, या फिर आप कह लो सर्वश्रेष्ठ पर्यटन ग्राम प्रतियोगिता के अंदर पुरस्कार जीतने वाले उत्तराखंड के चारों के चारों गांव हैं। तो इन चारों गांवों के नाम आपको ध्यान रखना है दोस्त। और ये दिए कब गए, सत्ताईस सितंबर दो हजार चौबीस को दिए गए हैं नई दिल्ली के अंदर। ये आपके इसमें लिखा हुआ है, आपके जो पुष्कर सिंह धामी है, मुख्यमंत्री है कहाँ के, उत्तराखंड के, इन्होंने सत्ताईस सितंबर दो हज़ार चौबीस को नई दिल्ली के अंदर जो ये पुरस्कार दिया है, जिसमें वाइब्रेंट विलेज के अंदर आपका हर्षिल गांव है और आपका जो जखोल गांव है ये साहसिक पर्यटन के अंदर है, और पिथौरागढ़ जिले के सीमांत गांव को कौन से में वाइब्रेंट विलेज, और नैनीताल का जो सूपी गांव है इसको कृषि पर्यटन के अंदर दिया है। तो ये चार गांव हैं आपके, चारों गांव को अलग अलग श्रेणी के अंदर पुरस्कार मिला है। आगे देखो, केंद्र सरकार ने किस केंद्र शासित प्रदेश की राजधानी का नाम बदलकर विजयपुरम कर दिया है। थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आपको पता है पोर्ट ब्लेयर नाम से एक स्थान हुआ करता है जो कि कहाँ की, अंडमान निकोबार की राजधानी है। अंडमान निकोबार की राजधानी हुआ करती थी कौन सी, पोर्ट ब्लेयर। और ये जो पोर्ट ब्लेयर है साथियों, एक अंग्रेज अधिकारी का नाम हुआ करता था उस टाइम में जब अंग्रेज भारत के ऊपर शासन करते थे, उस अंग्रेज अधिकारी के नाम पर जो है आपके अंडमान निकोबार द्वीप की राजधानी का नाम पोर्ट ब्लेयर रख दिया था। अब वर्तमान में इस पोर्ट ब्लेयर का नाम बदल करके क्या कर दिया है, श्री विजयपुरम कर दिया है। तो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है ये, इसको ध्यान रखना है। हाल ही में विजयपुरम को देखो, मैंने तो आपको सवाल ऐसे पूछ लिया कि विजयपुरम जो है राजधानी किस राज्य की, किस केंद्र शासित प्रदेश की बन गई है, आपके सामने आंसर आ गया कि सर अंडमान निकोबार की राजधानी आपके विजयपुरम बन गई है। या आपसे यह भी पूछ सकता है कि अंडमान निकोबार की नई राजधानी कौन सी है, श्री विजयपुरम है। पहले कौन सी हुआ करती थी, पोर्ट ब्लेयर। एक बात और ध्यान रखनी है, अपने जो नेताजी सुभाष चंद्र बोस थे, उन्होंने सबसे पहले साथियों जहां पर तिरंगा फहराया था सुभाष चंद्र बोस ने, वो तिरंगा फहराए जाने वाली जगह कौन सी है, वो आपकी यही थी पोर्ट ब्लेयर। मैप में कहां पर है, आ जाओ इधर मैं बता देता हूं आपको मैप में। ये अपना प्यारा भारत दिख रहा होगा दोस्तों आपको मैप के अंदर।
प्यारे भारत के अंदर यहाँ पर दक्षिण पश्चिम दिशा के अंदर बे ऑफ बंगाल, बंगाल की खाड़ी है और बंगाल की खाड़ी में ये रहा आपका अंडमान निकोबार द्वीप समूह। ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह भारत के केंद्र शासित प्रदेशों में शामिल है। इसके अंदर साथियों उत्तर के अंदर नॉर्थ अंडमान है, यानी कि उत्तरी अंडमान है, मिडिल अंडमान है और आपके लोअर अंडमान है। इस लोअर अंडमान के अंदर जो यहाँ पर ये आपकी पोर्ट ब्लेयर है। इसके अलावा लिटिल अंडमान और ये आपका लार्ज अंडमान हो गया और ये लिटिल अंडमान हो गया। अच्छा, जो दक्षिणी अंडमान है यहाँ पर पोर्ट ब्लेयर हुआ करती थी, इस पोर्ट ब्लेयर का नाम अभी बदल करके क्या कर दिया है, विजयपुरम कर दिया है, आपको ध्यान रखना है। अगला देखो दोस्त, किस राज्य की विधानसभा ने अपराजिता महिला व बाल विधेयक दो हज़ार चौबीस पारित किया है? हाल ही में आपको पता होगा कलकत्ता के अंदर जो है आपके एक रेप एंड मर्डर केस हुआ था। उस रेप एंड मर्डर केस के बारे में कलकत्ता की मुख्यमंत्री खुद सड़कों पे उतर करके आ गई थी आंदोलन करने के लिए। वो क्यों आई आप लोग अच्छे से जानते हो। लेकिन अब आपके पश्चिम बंगाल के अंदर कलकत्ता के अंदर जो है पश्चिम बंगाल की विधानसभा ने अपराजिता महिला व बाल विधेयक नाम से एक विधेयक पारित करा है दोस्तों। ये आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है, महिलाओं की सुरक्षा के लिए एक बहुत महत्वपूर्ण जो है ये विधेयक है। इस विधेयक के अंदर क्या बात है थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूं, याद रखने की चीज है, हो सकता है एग्जाम में पूछ ले। अगर किसी महिला का रेप कर दिया जाता है किसी अपराधी के द्वारा, तो रेप करने के बाद में इक्कीस दिन का टाइम मिलेगा। इक्कीस दिन के अंदर अंदर जो है उस पूरे के पूरे केस की जांच करके अपराधियों को सजा देना है। ये बात इस विधेयक के अंदर लिखी गई है। दूसरी बात, अगर उस महिला के, जो पीड़ित महिला है, उस पीड़ित महिला का या तो वो कोमा में चली जाए या उसकी मृत्यु हो जाती है, तो दस दिन के भीतर भीतर जो आपका अपराधी है उस अपराधी को फांसी की सजा दी जाएगी। बाकायदा ये अधिनियम पारित, मतलब ये विधेयक पारित करके इसको नियम बना दिया है पश्चिम बंगाल के अंदर। और मैं तो कहता हूं ऐसा जो नियम बनाया not only पश्चिम बंगाल में, भारत के हर एक राज्य में लागू होना चाहिए, ताकि जो भी दरिंदे हैं उनको सजा मिल सके और अपनी बहन बेटियों को न्याय मिल सके। तो आपसे एग्जाम में यहाँ से कैसा सवाल पूछ सकता है, हाल ही में पश्चिम बंगाल की सरकार ने महिलाओं से संबंधित कौन सा विधेयक पारित करा है? विधेयक का नाम है अपराजिता महिला व बाल विधेयक दो हजार चौबीस। क्या क्या प्रावधान है? दो प्रावधान है। एक तो कि अपराधी को इक्कीस दिन के अंदर पकड़ करके सजा देनी होगी, और अगर महिला की मृत्यु हो जाती है या कोमा में चली जाती है तो दस दिन के भीतर अपराधी को फांसी की सजा दे दी जाएगी। ये आपके अधिनियम है साथियों, बहुत बेहतरीन काम करा है पश्चिम बंगाल की सरकार ने। और मैं तो कहूँ क्यों दस दिन का टाइम भी आप क्यों दे रहे हो? जैसे ही आप फिगर आउट करते हो, जैसे ही आप साइंटिफिक एविडेंस के बेस पे आपके सामने प्रूफ आ जाते हैं कि अपराधी यही है, हाथों हाथ उसको गोली मार के सजा दो ना, आप हाथों हाथ उसको जो है मौत के घाट उतारो। ऐसे दरिंदों को तो समाज में जीने का अधिकार भी नहीं होना चाहिए। आगे देखो, तेईसवें विधि आयोग का कार्यकाल किस अवधि तक रहेगा? तेईसवें विधि आयोग की बात करिए साथियों आपने, जो लॉ कमीशन है, लॉ कमीशन उन्नीस सौ पचपन सत्तावन के अंदर जो है पहली बार आपका लॉ कमीशन बना था। अभी आपका जो है तेईसवां विधि आयोग जो है ये बन गया। कौन से नंबर का? तेईसवां विधि आयोग। अच्छा, इस विधि आयोग के बारे में एक बात ध्यान रखनी है, इसका कार्यकाल कितना होता है विधि आयोग का? इसका कार्यकाल होता है तीन वर्ष का।
तीन वर्ष का कार्यकाल होता है। अभी वर्तमान में दो हज़ार चौबीस से इसका कार्यकाल शुरू हुआ है, एक सितंबर दो हज़ार चौबीस से, ठीक है। तेईसवें नंबर का जो कार्य विधि आयोग है एक सितंबर दो हज़ार चौबीस से लेकर के कब तक चलेगा? ये चलेगा साथियों इकतीस अगस्त दो हज़ार सत्ताईस तक। ये आपका तीन साल रहेगा। तो आपसे यही पूछा है प्रश्न में कि किस अवधि तक रहेगा, तो इकतीस अगस्त दो हज़ार सत्ताईस तक जो है ये रहेगा। तीन साल इसकी अवधि होती है, तीन साल इसका कार्यकाल होता है, एक सितंबर दो हज़ार चौबीस से लेकर के इकतीस अगस्त दो हज़ार सत्ताईस तक, यहाँ सत्ताईस कर लेना, तो सत्ताईस तक तीन साल के कार्यकाल रहता है। ये जो तेईसवां विधि आयोग है इसके बारे में एक चीज आपको और ध्यान रखनी है, काम क्या करता है विधि आयोग? ये विधि आयोग जो नए कानून बनाए जाते हैं भारत सरकार के द्वारा, उन कानूनों में सलाह देने का या उनके अंदर उनका निरीक्षण करके, उनका अन्वेषण करके उनके अंदर कोई नई जो अपनी सिफारिश ऐड करवाने का काम करता है। ये जो तेईसवां विधि आयोग है, इस तेईस के विधि आयोग के अध्यक्ष कौन है आपसे अगर ये पूछा जाए तो, वैसे इसके अंदर कौन कौन से सदस्य होते हैं, देखो अध्यक्ष के बारे में बता देता हूँ, आगे वो भी बता दूंगा। आपके जो पूर्व न्यायाधीश है बी पी सिन्हा, कौन? बी पी सिन्हा, कॉपी में नाम छाप के रख लेना, एग्जाम में सीधा सीधा पूछा जा सकता है। बी पी सिन्हा वर्तमान में तेईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष है। इधर आओ, देखो थोड़ी सी बात जान लो, तेईसवें जो आपके ये विधि आयोग है कौन से नंबर के तेईसवें विधि आयोग, पहली बात तो इनका कार्यकाल एक सितंबर दो हज़ार चौबीस से लेकर के इकतीस अगस्त दो हज़ार सत्ताईस तक रहने वाला है। और इस आयोग का गठन कौन करता है आपसे ये पूछ रहा है। गठन करता है विधि एवं न्याय मंत्रालय, भारत सरकार का जो विधि एवं न्याय मंत्रालय है उसके द्वारा गठन किया जाता है। क्या क्या होता है इसमें? एक तो आपके इसमें पूर्णकालिक अध्यक्ष होता है, यानी कि एक तो इसके अंदर आपके प्रेसिडेंट होगा पूर्णकालिक, उसके अलावा चार इसके अंदर पूर्णकालिक सदस्य होते हैं, यानी कि चार इसमें क्या होंगे, मेंबर्स होंगे, वो भी पूर्णकालिक होंगे, यानी कि पूरे तीन साल तक रहने वाले होंगे। और उसके अलावा सदस्य सचिव होते हैं। कौन होते हैं? सदस्य सचिव होंगे। और ये जो सदस्य सचिव होते हैं ये पदेन होते हैं साथियों। और ये पदेन कहाँ के होते हैं? ये आपके जो भारत सरकार का जो कानूनी मामला विभाग है, इस कानूनी मामला विभाग के सचिव और जो विधायी विभाग होते हैं उसके मेंबर्स ही क्या होते हैं, इसके पदेन सदस्य होते हैं। बाकी पांच मेंबर तो इसके अंदर स्थायी होते हैं। ये कह रहा है कि ये मेंबर कौन हो सकते हैं, या तो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के सेवारत न्यायाधीश या सरकार द्वारा चुना गया कोई विशेषज्ञ हो सकता है। क्या काम करता है यह आयोग आपका, इस आयोग के बारे में एक हल्की सी जानकारी आपके सामने। आयोग का काम कानूनी सुधारों की समीक्षा करना और सुझाव देना, यानी कि अपनी सिफारिशें रखना है। इसमें जो अध्यक्ष होता है उसकी आय ढाई लाख रुपए होती है, सदस्यों की आय सवा दो लाख रुपए होती है, ये आपको ध्यान रखना है। तो इसके अध्यक्ष वर्तमान में कौन है आपके? बी पी सिन्हा वर्तमान में तेईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष है। इससे पहले बाईसवां विधि आयोग था, उसका कार्यकाल समाप्त हो चुका है आपका कब? इकतीस अगस्त दो हज़ार चौबीस को। अब अगला जो है इकतीस अगस्त दो हज़ार सत्ताईस तक चलने वाला है तेईसवां विधि आयोग। आगे देखो साथियों, प्रधानमंत्री ने वधावन बंदरगाह की आधारशिला किस राज्य में रखी है? वधावन बंदरगाह के बारे में आपसे पूछ रहा है। वधावन बंदरगाह थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि आपका जो ये वधावन बंदरगाह है, इस बंदरगाह को ग्रीन फील्ड बंदरगाह भी कहा जाता है।
ये वधावन बंदरगाह आपका ग्रीनफील्ड बंदरगाह है। आप कहोगे गुरुजी ग्रीनफील्ड बंदरगाह क्या होता है? ग्रीनफील्ड बंदरगाह ऐसा बंदरगाह होता है मेरे दोस्त जहां पर मतलब जो साल का चाहे कोई सा भी मौसम हो, हर मौसम के अंदर जो है चालू रहता है, कार्यरत रहता है। बाकी कई कबार क्या होता है कि जैसे बारिश के दिनों के अंदर बंदरगाहों को बंद करना पड़ जाता है, समुद्र के अंदर जब ज्वार उठते हैं उनको बंद करना पड़ जाता है। बाकी ये वधावन बंदरगाह आपका ग्रीनफील्ड बंदरगाह है, हर समय जो है चालू रहने वाला बंदरगाह है और महाराष्ट्र के अंदर जो है इस बंदरगाह को हाल ही में शुरू किया गया है। कहाँ पर? महाराष्ट्र के अंदर, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है दोस्त, तो ये आपका ग्रीनफील्ड बंदरगाह था। अगला देखो, मिस यूनिवर्स इंडिया दो हज़ार चौबीस का खिताब किसने जीता है? अपना कोई प्रश्न छूट तो नहीं गया, सारी चीजें कवर हो रही है ना? चलो ठीक है, अगला प्रश्न कौन सा है अपना? प्रश्न कह रहा है मिस यूनिवर्स इंडिया दो हज़ार चौबीस का खिताब किसने जीता है? आपसे पूछा है मिस यूनिवर्स इंडिया दो हज़ार चौबीस का खिताब किसने जीता है। आपकी आंखों के सामने फोटो भी है, अगर पता हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ कौन है ये। देखो साथियों, आपकी ये एक तो आई है ध्रुवी पटेल। ये जो ध्रुवी पटेल है ना दोस्तों, इन ध्रुवी पटेल को हाल ही के अंदर मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड दो हज़ार चौबीस का खिताब मिला है। इनको कौन सा मिला है? Miss India world wide. अगर आपसे पूछ ले कि sir Miss India world wide दो हज़ार चौबीस का खिताब किसको मिला है, ये तो मिला है आपकी ध्रुवी पटेल को। फिर मिस यूनिवर्स इंडिया दो हज़ार चौबीस का खिताब ये किसको मिला है? ये मिला है रिया सिंघा को। आप फोटो में देख पा रहे होंगे इनको साथियों मिस यूनिवर्स इंडिया दो हज़ार चौबीस का खिताब दिया गया है रिया सिंघा को। आगे देखो, बी सी सी आई की घरेलू क्रिकेट की प्रथम श्रेणी क्रिकेट की दो हज़ार चौबीस की दलीप जो ट्रॉफी ये किसने जीती? यानी कि आपका जो बी सी सी आई है, Board of Cricket Control in India, इसकी घरेलू क्रिकेट की जो प्रथम श्रेणी क्रिकेट की ट्रॉफी है साथियों दो हज़ार चौबीस की, जिसका नाम है आपके दिलीप ट्रॉफी, ये किसने जीती है? ये अलग अलग टीम है, India B, India C, India D या इंडिया ए। तो ये आपकी इंडिया ए ने जीती है साथियों, और किसको हरा करके? इंडिया सी को हरा करके, लगभग तीन सौ सोलह रन से हरा दिया था इसको, तीन सौ सोलह रन से हरा करके ये ट्रॉफी अपने नाम करी है इंडिया ए ने। इंडिया ए के आपके जो कप्तान कौन थे? इसके कप्तान थे दोस्त मयंक अग्रवाल। इनके कप्तान का नाम आपको ध्यान रखना है क्योंकि इन्होंने दिलीप ट्रॉफी जीती है। आपसे एग्जाम में सीधा सीधा पूछ सकता है। ये मयंक अग्रवाल आपको फोटो में दिख रहे होंगे कि हाल ही में दलीप ट्रॉफी जीतने वाली टीम के कप्तान का क्या नाम है? उनके कप्तान है आपके मयंक अग्रवाल। आगे देखो, पैंतालीसवें शतरंज ओलंपिक ओलंपियाड, ये आपके पैंतालीसवें नंबर का शतरंज ओलंपियाड हुआ था। कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके बताओ कि ये ओलंपियाड कहाँ पर हुआ था। जो साथी कमेंट करके बताएगा उसका नेक्स्ट क्लास में नाम लिया जाएगा। तो पैंतालीसवें शतरंज ओलंपियाड जो है ये कहाँ पर आयोजित हुआ आपको बताना है। मैं भारत द्वारा जीते गए स्वर्ण पदक में कौन सा खिलाड़ी शामिल नहीं है? चार खिलाड़ियों के नाम आपके सामने है। इसका मतलब ये जो पैंतालीसवां शतरंज ओलंपियाड है इसमें भारत में से काफी साथियों ने, काफी जो है धुरंधरों ने गोल्ड मेडल जीता है। कौन है आपका? अर्जुन एरिगासी, आर प्रागनंदा, विदित गुजराती या फिर वैशाली रमेश बाबू। देखो यहाँ पर ब्रैकेट में एक चीज और लिखी है कि पुरुष वर्ग में किसने खिलाड़ी ने स्वर्ण पदक नहीं जीता है, तो आपके जो अर्जुन एरिगासी है इन्होंने भी जीता है, आर प्रागनंदा है इन्होंने भी जीता है और विदित गुजराती है इन्होंने भी जीता है। टोटल पांच पुरुषों ने साथियों क्या जीता है इसके अंदर स्वर्ण पदक जीता है। फिर सब कहोगे सर किसने नहीं जीता है, वैशाली रमेश बाबू ने नहीं जीता है। आप कहोगे सर वैशाली रमेश बाबू ने भी गोल्ड मेडल जीता है, हमने सुना है, पढ़ा है खबरों में, बिल्कुल जीता है। लेकिन सवाल आपसे बात कर रहा है दोस्त मेरे पुरुष वर्ग के अंदर, तो पुरुष वर्ग में पांच कौन कौन से हैं? पुरुष वर्ग में एक आपका विदित गुजराती है, एक आपका अर्जुन एगिरास है, एक आपके आर प्रागनंदा है रमेश बाबू प्रागनंदा, एक जो है आपके साथियों पंटाला है और एक आपके डी गुकेश है। ये पांचों मेंबर्स जो है आपके हिस्टोरिक गोल्ड मेडल जीता है इन्होंने किसके अंदर, पैंतालीसवें शतरंज ओलंपियाड के अंदर, जिसमें से अर्जुन एरिगासी, आर प्रागनंदा और विदित गुजराती ये आपके नाम थे। वैशाली रमेश बाबू का नाम था, वो कौन थी, वो महिला है साथियों। ये आपकी वैशाली रमेश बाबू है, ये आपके आर प्रागनंदा की सिस्टर है। ये दोनों बहन भाई है, भारत की एकमात्र ऐसी बहन भाइयों की जोड़ी है जो कि ग्रैंड मास्टर बन चुके हैं। अच्छा, इसके अलावा पांच महिलाओं की भी नाम है साथियों आपके सामने। ये पांच तो महिलाएं हैं और इसके अलावा पांच ही पुरुष है। इन पांचों ने, पांच पांच दस लोगों ने पैंतालीसवें शतरंज ओलंपियाड के अंदर क्या जीता है, आपके गोल्ड मेडल जीता है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। ये पूरी की पूरी पी डी एफ वैसे आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी अवेलेबल हो जाएगी। आगे देखो, अमेरिकी ओपन टेनिस ग्रैंड स्लैम दो हज़ार चौबीस का पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है, आपसे ये पूछा है। देखो यहाँ पर टेनिस ओपन के ग्रैंड स्लैम की बात कर रहा है, ये दिमाग के अंदर घंटी बढ़ जानी चाहिए ऐसी बात पूछते ही बोलते ही अमेरिकी ओपन टेनिस ग्रैंड स्लैम दो हज़ार चौबीस यानी कि अमेरिकी ओपन। आपने आप कहोगे सर हमने तो विंबलडन ओपन का भी नाम सुना है, हमने तो फ्रेंच ओपन का भी नाम सुना है, हमने तो अमेरिका ओपन और इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया ओपन का भी नाम सुना है, तो फिर ये ग्रैंड स्लैम होता क्या? देखो ग्रैंड स्लैम का थोड़ा सा मैं आपके कॉन्सेप्ट क्लियर करता हूँ, साथ ही इधर आ जाओ। ग्रैंड स्लैम क्या होते हैं, साल के अंदर टोटल चार आपके ग्रैंड स्लैम होते हैं और इन चारों ग्रैंड स्लैम का संबंध किससे होता है, इनका संबंध होता है साथियों आपके टेनिस के खेल से। पहले देखो मैं आपको इस सवाल का जवाब दे देता हूं। इसमें आपसे पूछा है कि पुरुष का एकल खिताब किसने जीता है, तो पुरुष का एकल खिताब आपके जेनिक सिनर ने जीता है। या फोटो में देख पा रहे होंगे जेनिक सिनर, ये कहाँ के रहने वाले हैं? जेनिक सिनर आपके इटली के रहने वाले हैं। कहाँ के रहने वाले हैं जेनिक सिनर? ये रहने वाले हैं इटली के। अच्छा, आप कहोगे कि सर ये तो पुरुष खिताब इन्होंने जीत लिया, फिर ये जो आर्यना सबालेंका है आपकी, ये बेलारूस की रहने वाली है और इस आर्यना सबालेंका ने साथियों महिला वर्ग का खिताब जीता है। आपके जो अमेरिकी ओपन टेनिस ग्रैंड स्लैम हुआ था दो हज़ार चौबीस का, उसमें पुरुष वर्ग का एकल खिताब जेनिक सिनर ने जीता है जो कि इटली के है। इन्होंने टेलर फ्रिज को हराया है। टेलर फ्रिज कहाँ के हैं? यू एस ए के है। देखो इनकी ही धरती पर जाकर इनको हरा दिया। और आर्यना सबालेंका ने महिला एकल का खिताब जीता है, ये बेलारूस की रहने वाली है आर्यना सबालेंका। इन्होंने जेसिका पेंगुला को हराया है। जेसिका पेंगुला भी कहाँ की है? यू एस ए की है। अब आ जाओ साल के जो चार ग्रैंड स्लैम होते हैं उनके बारे में बात कर लेते हैं। साल का जो पहले पहला ग्रैंड स्लैम होता है साथियों, उसका नाम होता है ऑस्ट्रेलिया ओपन।
क्या नाम होता है? Australia open. और इसका आयोजन कहां पर किया जाता है? ऑस्ट्रेलिया के अंदर किया जाता है। लगभग जनवरी महीने के अंदर ऑस्ट्रेलिया ओपन का आयोजन होता है। दूसरा जो ग्रैंड स्लैम है टेनिस का वो होता है दोस्त मेरे फ्रेंच ओपन। कौन सा? French open. और इस फ्रेंच ओपन का आयोजन कब किया जाता है? जुलाई महीने के अंदर। तीसरा होता है आपका विंबलडन ओपन। सॉरी, फ्रेंच का किया जाता है आयोजन कब? मई के अंदर। ये मई में होता है, ये आपका जनवरी के अंदर होता है। और ये आपका जो विंबलडन ओपन है, ये विंबलडन ओपन कब होता है? ये जुलाई महीने के अंदर होता है। और चौथे नंबर का होता है कौन सा? अमेरिका ओपन, जिसको आप यू एस ए ओपन कह सकते हो, जिसके बारे में आप पढ़ रहे हो। इसका आयोजन किया जाता है साथ ही मेरे सितंबर महीने के अंदर। ठीक है, तो सितंबर महीने में आपके टेनिस का फोर्थ नंबर का ग्रैंड स्लैम, आपसे पूछ ले कि दूसरा ग्रैंड स्लैम का विजेता कौन है, तो ये दूसरा, तीसरा, पहला पहले हो चुके हैं, मैंने पहले की क्लासेस में आपको बता भी रखा है, बाकी और मैं आपको कवर भी करवा दूंगा। अभी हम बात कर रहे हैं फोर्थ नंबर के ग्रैंड स्लैम की, जो कि अमेरिका के अंदर हुआ था टेनिस का। इसमें जेनिक सिनर इटली का रहने वाला है, टेलर फ्रिज को हराया था जो कि यू एस ए का रहने वाला है। आर्यना सबालेंका ने महिला एकल का खिताब जीता है जो कि बेलारूस की है, इसने जेसिका पेंगुला को हराया जो कि यू एस ए की है। ये आप देख रहे हो आर्यना सबालेंका है और ये आपके जेनिक सिनर है, इन दोनों की फोटो भी आपके सामने है। ये भाई इटली का है और ये बेना कहाँ की है? बेलारूस की है। ठीक है दोस्तों, चलो आगे आ जाऊं। नेक्स्ट प्रश्न अपना, हॉकी एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी का खिताब किसने जीता है? जो आपके हॉकी की एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी हुई थी इसके बारे में बात कर रहा है कि इसका खिताब किसने जीता है। ये खिताब जीता है हमारे प्यारे भारत ने। और साथियों किसको हरा करके जीता है? चाइना को हरा करके जीता है। और भारत ने पांचवी बार ये खिताब अपने नाम किया है। कितनी बार? पांचवी बार। ये भी बहुत अपना आप में बड़ी बात है साथियों, हॉकी का खिताब पांचवी बार भारत ने अपने नाम किया है और चाइना को हरा के जीता है। इस ट्रॉफी का, इस चैंपियनशिप का आयोजन कहां पर किया गया था? इसके आयोजन की बात करूं मेरे दोस्त, इसका आयोजन किया गया था आपका कहां पर? चीन के अंदर। चीन के अंदर ही आयोजन हुआ और चीन की धरती पर ही जाकर के भारतीयों ने हॉकी में चाइना को हरा डाला। चलो आगे देखो, पेरिस पैरालंपिक खेल दो हज़ार चौबीस में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? भारत ने कितने पदक जीते आपको ये बताना है। देखो पेरिस पैरालंपिक, इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी मैं आपको दे दूं। पेरिस पैरालंपिक हाल ही में साथियों आपके अगस्त सितंबर के अंदर, अगस्त में और सितंबर के अंदर आपके आयोजन हुआ था इनका। और ये आयोजन जो है सितंबर दो हज़ार चौबीस के अंदर कहां पर होता है? ये जैसा कि आपको पता है नाम के अंदर दिख गया होगा, ये पेरिस के अंदर ही होता है। और ये साथियों आपके ग्रीष्मकालीन खेल थे। कौन से थे? ग्रीष्मकालीन खेल थे। ये ग्रीष्मकालीन खेल थे पैरालंपिक। ठीक है, अच्छा आप कहोगे कि सर ये ग्रीष्मकालीन खेल थे। अच्छा, इसके अलावा शीतकालीन पैरालंपिक भी होते हैं, ग्रीष्मकालीन पैरालंपिक भी होते हैं। हाल ही में आपके ग्रीष्मकालीन ओलंपिक का भी आयोजन हुआ था और पैरालंपिक का आयोजन भी हुआ था। पैरालंपिक के अंदर अपने भारत से कितने खिलाड़ियों ने जो है पदक जीते हैं ये आपसे पूछा है। तो टोटल साथियों उनतीस भारत के द्वारा जीते गए हैं। उनतीस कैसे जीते गए? सात तो जीते गए हैं गोल्ड मेडल। कौन से मेडल? Gold medal. नौ जीते गए हैं आपके कौन से? Bronze medal.
नौ ब्रॉन्ज सॉरी नौ जीते गए आपके कौन से, सिल्वर मेडल, और तेरह जीते गए हैं ब्रॉन्ज मेडल। आप कहोगे याद कैसे रखेंगे, सात में दो जोड़ो नौ आ गया, नौ में दो का डबल जोड़ दो यानी कि चार जोड़ दो तेरह आ गया, तो सात नौ तेरह, यानी कि सात सात के बाद में सात में दो जोड़ा तो आया कितना नौ, और उसके बाद में नौ में चार जोड़ा तो आएगा कितना तेरह, सात नौ तेरह, गोल्ड सिल्वर ब्रॉन्ज, ये मेडल जीते हैं टोटल ट्वेंटी नाइन भारत ने। आप कहोगे सर गोल्ड मेडल किस किस ने जीते हैं, आ जाओ वो भी बता देता हूं। भारत में से किस भारतीय खिलाड़ी ने पेरिस में पैरालंपिक दो हजार चौबीस में स्वर्ण पदक नहीं जीता है, आपसे ये पूछा है सवाल में। बेहतरीन किस्म का सवाल भी आ गया आपके सामने, किसने नहीं जीता है ये पूछा है। हरविंदर सिंह है, ये साथियों इनका संबंध तीरंदाजी से है, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। सुमित अंतल है, इनका संबंध एथलेटिक्स से है, इन्होंने भी गोल्ड मेडल जीता है। दिनेश कुमार है, इनका संबंध बैडमिंटन से है, इन्होंने भी गोल्ड मेडल जीता है। फिर किसने नहीं जीता है, मरियप्पन थंगावेलू ने नहीं जीता है। अच्छा, फिर मरियप्पन थंगावेलू ने कौन सा मेडल जीता है, मरियप्पन थंगावेलू ने जीता है मेरे दास दोस्त ब्रॉन्ज मेडल, ब्रॉन्ज मेडल जीता है। और इनका संबंध किससे है, मरियप्पन थंगावेलू का, ये एथलेटिक्स है और ऊंची कूद से इनका संबंध है। किससे, ऊंची कूद से। तो मरियप्पन थंगावेलू ऊंची कूद के एथलीट है, इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है। बाकी हरविंदर सिंह, इनका संबंध आपका तीरंदाजी से है। सुमित अंतल एथलीट है, और दिनेश कुमार ये आपके बैडमिंटन के खिलाड़ी है। इन तीनों ने गोल्ड मेडल जीता है। आप कहोगे सर इनके अलावा और किस किसने जीता है, क्योंकि आपने तो बताया था कि टोटल सात लोगों ने ग्राउंड मेडल गोल्ड मेडल जीता है। सात में से एक आपके हरविंदर सिंह हो गए, एक सुमित अंतल हो गए, एक दिनेश कुमार हो गए, एक साथियों आपके अवनी लेखरा। अवनी लेखरा का संबंध किससे है, अवनी लेखरा का संबंध आपका शूटिंग से है। अवनी लेखरा के अलावा एक नाम याद रखना आपको, नवदीप। कौन सा, नवदीप सिंह। नवदीप सिंह का संबंध किससे है, इनका संबंध भाला फेंक से। आपको पता होगा एक रील वायरल हुई थी गाली वाली, वो गाली वाली रील नवदीप सिंह की थी। नवदीप सिंह भाला फेंक से संबंध है, ये जेवलिन थ्रो से संबंध है इनका, और इन्होंने भी गोल्ड मेडल जीता है। कितने हो गए, एक दो तीन चार पांच हो गए। इसके अलावा दो आपके एथलीट और हैं जिनका क्या क्या नाम है साथी मेरे। एक का नाम तो है आपके, जैसे ये दिनेश कुमार आ गए, तो एक का नाम है आपके पवन कुमार। पवन कुमार भी आपके कौन थे, ये भी एथलीट ही है, इन्होंने भी गोल्ड मेडल जीता है। और पवन कुमार के साथ में एक आपके धर्मवीर सिंह और है। कौन है, धर्मवीर सिंह, धर्मवीर सिंह। अब देखो मैं इनके सामने ये कौन कौन सा खिलाड़ी किस किस खेल से संबंधित है वो भी लिख देता हूं ताकि आप लोगों के लिए थोड़ा और आसान हो जाए। हरविंदर सिंह है, हरविंदर सिंह है आपके तीरंदाज। कौन है, तीरंदाजी से संबंधित है हरविंदर सिंह, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। सुमित अंतल कौन है, ये आपके एथलीट है साथियों, ये एथलेटिक्स से संबंधित है, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। दिनेश कुमार, इनका संबंध है आपका बैडमिंटन से। किससे, बैडमिंटन से। तो बैडमिंटन के खिलाड़ी आपके कौन है, दिनेश कुमार, ये आपके बैडमिंटन के दिनेश कुमार हो गए, इन्होंने भी गोल्ड मेडल जीता है। अवनी लखेरा को तो सभी जानते हो आप, इनका संबंध किससे है, शूटिंग से संबंध है, और इन्होंने भी गोल्ड मेडल जीता है पेरिस पैरालंपिक दो हज़ार चौबीस में। नवदीप सिंह है, नवदीप सिंह का संबंध आपका जेवलिन थ्रो से है।
जेवलिन थ्रो यानी कि भाला फेंक से संबंध है। गाड़ी वाले नवदीप सिंह है, ये छोटी हाइट के हैं, बहुत छोटी सी हाइट के, बहुत ज्यादा वायरल भी हुए थे ये आपके। और पवन कुमार और धर्मवीर सिंह, इन दोनों का संबंध भी किससे है? एथलेटिक्स से ही है साथियों। तो ये भी एथलीट है। अब देखो आपसे गोल्ड मेडल जीतने वालों का खेल भी पूछ सकता है और उनका नाम भी पूछ सकता है या नंबर ऑफ मेडल भी आपसे पूछ सकता है। I hope यहां से आपके सारी की सारी चीजें क्लियर हो गई होगी। आगे देखो मेरे दोस्त, एशियाई किंग गिद्धों के लिए विश्व का पहला जटायु संरक्षण में प्रजनन केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया है? जटायु क्या होता है कमेंट बॉक्स में आकर के मुझे बताना। इतिहास छानना जाकर के जटायु का मैं थोड़ा सा ब्रीफ इंट्रो दे देता हूं। जिन साथियों ने रामायण देखी होगी, रामायण के अंदर रावण जब सीता को लेके जाता है तो सीता को बचाने के लिए जिसका एक पंख रावण के द्वारा काट दिया जाता है, वो पक्षी जिसको गिद्धों का राजा पक्षी राज कहा जाता है, वो आपके जटायु था। जटायु राम जी का मित्र भी था। तो ये जो जटायु एक तरीके का पक्षी है साथियों, आसमान में उड़ने वाला सबसे बड़ा पक्षी, जिसको पक्षियों का राजा भी कहा जाता है, पक्षी राज भी कहा जाता है। तो एशियाई किंग गिद्धों के लिए विश्व का पहला जो जटायु संरक्षण केंद्र है आपका, ये जटायु संरक्षण केंद्र व प्रजनन केंद्र का उद्घाटन कहां पर किया गया है? ये किया गया है मेरे दोस्त उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में। कहां पर? उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में। तो गोरखपुर उत्तर प्रदेश के अंदर विश्व का पहला, देखो अपने आप में बहुत बड़ी बात है, ये विश्व का पहला है और विश्व का पहला भी कौन सा है आपके जटायु संरक्षण व प्रजनन केंद्र है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, एग्जाम में शत प्रतिशत यहाँ से पूछा जा सकता है। विश्व का पहला है इसलिए मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट हो जाता है। और एशियाई जो किंग गिद्ध है साथियों, एशिया के अंदर ही पाए जाते हैं। इन एशियाई किंग गिद्धों के लिए प्रजनन का और संरक्षण का केंद्र है। आप कहोगे सर गुजरात के अंदर, गुजरात के अंदर आपने सुना होगा एक गिर नेशनल पार्क है साथियों। कौन सा पार्क है? गिर नेशनल पार्क है। इस गिर नेशनल पार्क के अंदर जो साथियों शेर पाए जाते हैं ना, इस गिर नेशनल पार्क के अंदर पाए जाने वाले शेरों को जो है क्या आपके इको सेंसिटिव जोन घोषित कर दिया गया है। क्या घोषित कर दिया गया है? इको सेंसिटिव घोषित कर दिया गया है। तो इको सेंसिटिव कौन से शेरों को घोषित करा है? हाल ही में जो आपके गिर नेशनल पार्क है जो कि गुजरात के अंदर है, उस गुजरात के गिर नेशनल पार्क में पाए जाने वाले शेरों को इको सेंसिटिव घोषित कर दिया गया है। बाकी उत्तर प्रदेश गोरखपुर के अंदर ये देखो आपके जो योगी आदित्यनाथ है, योगी आदित्यनाथ ने इसका जो अनावरण करा है, ये इनके साथ सेल्फी लेते हुए दिख रहे होंगे। ये आपका है, इसका नाम है जटायु संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र, ठीक है। ये जटायु संरक्षण का केंद्र है, ये आपके जटायु है। World's first Asian king vulture conservation centre inaugurated in Uttar Pradesh. और उत्तर प्रदेश में भी कहां पर? गोरखपुर में ये जटायु पक्षी होता है। इस तरीके का आप देख पा रहे होंगे, पक्षियों का राजा बोला जाता है इसको। आगे देखो मेरे दोस्त, भारत के नए वायुसेना के प्रमुख कौन नियुक्त किए गए हैं? वायुसेना के प्रमुख कौन नियुक्त किए गए हैं आपसे ये पूछ रहा है। तो वायुसेना के प्रमुख आपके कौन है? दिनेश कुमार त्रिपाठी है क्या? दिनेश कुमार त्रिपाठी तो हो ही नहीं सकते। क्यों नहीं हो सकते? पिछली क्लास में मैंने आपको बताया था दिनेश कुमार त्रिपाठी, एडमिरल दिनेश कुमार त्रिपाठी आपके भारतीय नौसेना के चीफ है। किसके? भारतीय नौसेना के चीफ कौन है आपके? भारतीय नौसेना प्रमुख कौन है? एडमिरल दिनेश कुमार त्रिपाठी। अगला नाम है आपके उपेंद्र द्विवेदी।
आप कहोगे सर ये भी तो आपने हमको पढ़ा रखा है, उपेंद्र द्विवेदी भी आपके भारतीय थल सेना के जो है कौन है, थल सेना के प्रमुख है। तो भारतीय थल सेना के प्रमुख कौन हो जाएंगे आपके? उपेंद्र द्विवेदी हो जाएंगे। एक नाम और आपके सामने है अमृत मोहन प्रसाद। ये जो अमृत मोहन प्रसाद है शास्त्रियों, आपके सशस्त्र जो सीमा बल होता है एस एस बी, इस एस एस बी के महानिदेशक है। कौन है एस एस बी के महानिदेशक कौन है आपके? ये है अमृत मोहन प्रसाद। लास्ट में कौन बच गए आपके? अमरप्रीत सिंह बच गए। इनको हाल ही में सितंबर माह के अंदर वायुसेना का जो प्रमुख है वो नियुक्त किया गया है। तो वायुसेना के प्रमुख कौन है ये आपको पता चल गया, कौन है? अमरप्रीत सिंह वायुसेना के प्रमुख है। एडमिरल दिनेश कुमार त्रिपाठी नौसेना के प्रमुख है। उपेंद्र द्विवेदी थल सेना के प्रमुख है। बाकी आपके अमृत मोहन प्रसाद है, ये जो सशस्त्र सीमा बल होता है एस एस बी, इसके नए महानिदेशक बनाए गए हैं। हाल ही में आतिशी मार्लेना दिल्ली की कौन सी महिला मुख्यमंत्री बनी है? आतिशी मार्लेना के ऊपर हमने एक सेशन भी किया था, आपको ध्यान हो तो। और आतिशी मार्लेना जो है साथियों, ये तीसरे नंबर की महिला मुख्यमंत्री बनी है, कहाँ की? दिल्ली की। आतिशी मार्लेना से पहले सुषमा स्वराज और शीला दीक्षित नाम की दो महिलाएं मुख्यमंत्री के पद पर रह चुकी है। और आपको पता हो साल दो हज़ार पच्चीस के अंदर आपके दिल्ली के अंदर नए सी एम के चुनाव भी होने वाले हैं। सो that उन चुनावों से पहले अरविंद केजरीवाल ने बड़ा अच्छा गेम खेला और आतिशी मार्लेना को अपनी कुर्सी पर बिठा करके खुद पीछे खिसक लिए, क्योंकि खुद लिक्वर स्कैम के अंदर अपराधी अपराधी तो नहीं कह सकते उनको, उनके ऊपर जांच ही चल रही है अभी। तो ये जो आतिशी मार्लेना है दिल्ली की सी एम बनी है और ये दिल्ली की कौन से नंबर की? तीसरे नंबर की सी एम है। फिर प्रथम कौन थी? प्रथम थी आपकी सुषमा स्वराज, सुषमा स्वराज। दूसरे नंबर की कौन थी? ये थी आपकी शीला दीक्षित। इन दोनों का भी नाम ध्यान रखना आपको, शीला दीक्षित और सुषमा स्वराज। ठीक है मेरे प्यारे दोस्त, तो अभी तृतीय स्थान पर आपकी आतिशी मार्लेना है। अगला प्रश्न देखो, भारत के किस पूर्व निशानेबाज को एशियाई ओलंपिक परिषद के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? यानी कि आपकी जो एशियाई ओलंपिक काउंसिल है, Olympic Council of Asia, Asia की जो ओलंपिक काउंसिल है उसका अध्यक्ष चुना गया है राजा रणधीर सिंह को। ये आप फोटो में देख पा रहे होंगे दोस्त, ये पूर्व निशानेबाज है। कौन है? निशानेबाज है। आपसे एग्जाम में सीधा सीधा सवाल पूछ सकता है, हाल ही में जो एशियाई ओलंपिक परिषद है उसके अध्यक्ष के बारे में आपसे पूछ सकता है कि ये कौन है, ये पूर्व तीरंदाज से संबंधित है या निशानेबाजी से संबंधित है या शूटिंग से संबंधित है। ये आपके कौन है? निशानेबाजी से संबंधित है राजा रणधीर सिंह। आप कहोगे सर एक नाम इसमें तेजिंदर सिंह का भी है, तो तेजिंदर सिंह तेजिंदर सिंह जो है साथियों ये आपके वायुसेना के उप प्रमुख है। कौन है? वायुसेना उप प्रमुख। वायुसेना के उप प्रमुख आपके तेजिंदर सिंह है। एक नाम और आया हुआ आपके सामने, राजेश वर्मा। राजेश वर्मा कौन है? राजेश वर्मा जो है आपके वायु गुणवत्ता जो मंत्रालय है साथियों, आपके वायु गुणवत्ता वायु गुणवत्ता संस्थान के लो आप, इस वायु गुणवत्ता संस्थान के जो मुख्य चीफ है वो कौन है? आपके राजेश शर्मा है। और देवेंद्र झाझड़िया को तो आप जानते ही हो, भारत के अंदर जो आपकी पैरालंपिक काउंसिल ऑफ इंडिया है, भारतीय पैरालंपिक समिति, उस भारतीय पैरालंपिक समिति के अध्यक्ष कौन है? देवेंद्र कुमार झाझड़िया। और रणधीर सिंह, राजा रणधीर सिंह आपके निशानेबाज है जो एशियाई ओलंपिक परिषद के हाल ही में अध्यक्ष चुने गए हैं। हाल ही में श्रीलंका के प्रधानमंत्री के रूप में किसने शपथ ग्रहण की है? श्रीलंका के प्रधानमंत्री के बारे में आपसे पूछ लिया। देखो मेरे दोस्त, यहाँ पर सितंबर महीने के अंदर जितनी भी नई नियुक्तियां हुई है, स्पोर्ट्स से संबंधित कोई चीज है, टेक्नोलॉजी से संबंधित कोई चीज है, डिफेंस से संबंधित कोई चीज है, या आपके दिवस से संबंधित चीज है, इंटरनेशनल और National current affairs की सारी चीजें हम इस क्लास में कवर करने वाले हैं। तो आपके श्रीलंका के प्रधानमंत्री के बारे में पूछा है कि किसने शपथ ग्रहण की है। श्रीलंका के प्रधानमंत्री के तौर पर साथियों आपके हरिनी अमर सूर्या नाम के व्यक्ति है। इन हरिनी अमर सूर्या ने श्रीलंका के पी एम की जो है ये शपथ ली है। आप कहोगे कि सिर्फ फिर ये अनुष कुमार दिशानायके और अब्देल मजीद और कीर स्टार्मर कौन है? तो साथ ही मेरे ये जो कीर स्टार्मर है, ये कीर स्टार्मर आपके यू के जो यूनाइटेड किंगडम है, जो ब्रिटेन है, उस ब्रिटेन के पी एम है। और इसके अलावा अनुष कुमार दिशानायके है, ये अनुष कुमार दिशानायके आपके श्रीलंका के राष्ट्रपति है। कौन है? श्रीलंका के राष्ट्रपति है। श्रीलंका के राष्ट्रपति कौन है? अनुष कुमार दिशानायके। और श्रीलंका के पी एम कौन बने हैं? हरिनी अमर सूर्या श्रीलंका के पी एम बने। एक नाम और है आपके सामने, अब्देल मजीद। अब्देल मजीद जो देखो, इन सब का संबंध सितंबर महीने से ही है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। कीर स्टार्मर भी हाल ही में लेबर पार्टी के जो राजनेता है आपके कीर स्टार्मर, ऋषि सुनक पहले पी एम हुआ करते थे ब्रिटेन के, उनको हरा करके उनकी जगह पर कीर स्टार्मर जो है ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री बन गए, ये भी चर्चा में है। अनुष कुमार दिशानायके और हरिन अमर सूर्या, इन दोनों का संबंध श्रीलंका से। ये अमर कुमार जो है ये आपके राष्ट्रपति है और हरिनी अमर सूर्या श्रीलंका के प्रधानमंत्री है। अच्छा, एक नाम और आया आपके सामने, अब्देल मजीद। अब्देल अब्देल मजीद जो है ये आपकी एक कंट्री है साथियों जिसका नाम है अल्जीरिया, उस अल्जीरिया के राष्ट्रपति है। तो अल्जीरिया के राष्ट्रपति आपके कौन है? ये अल्जीरिया के राष्ट्रपति है आपके अब्देल मजीद। चलो आगे देखो, भारतीय वायुसेना की स्क्वाड्रन लीडर जो एल सी ए तेजस उड़ाने वाली पहली महिला फाइटर पायलट बन गई है, कौन है? जो भारतीय आपकी वायुसेना है उसके अंदर स्क्वाड्रन लीडर के बारे में आपसे पूछा है, स्क्वाड्रन लीडर, और वो भी स्क्वाड्रन लीडर कौन? जो आपके एल सी ए तेजस को उड़ाएगी। देखो साथियों, एक तो आपका था सुखोई एम के थर्टी है ना, Sukhoi thirty M K one जो हुआ करता था आपका उड़ान विमान, उस विमान को उड़ाने वाली भी पहली भारतीय महिला थी आपके, वो कौन थी? वो थी अवनी चतुर्वेदी, है ना। ये जो अवनी चतुर्वेदी है मेरे दोस्त, ये अवनी चतुर्वेदी की फोटो आपको दिख रही होगी। अवनी चतुर्वेदी भारतीय पहला मंत्री, पहली महिला पायलट थी जिसने कौन सा उड़ाया था, जिन्होंने उड़ाया था सुखोई थर्टी M K one. Sukhoi thirty M K one को उड़ाने वाली प्रथम भारतीय पायलट कौन थी? अवनी चतुर्वेदी थी। इनके बाद में भावना कंठ जो है, इन्होंने भी इसको उड़ाया है। किसको? सुखोई थर्टी को। इसकी पायलट है भावना कंठ। और आपकी जो मोहना सिंह है साथियों, ये मोहना सिंह आप फोटो में देख पा रहे होंगे, ये मोहना सिंह कौन बन गई है? स्क्वाड्रन लीडर, जो कि एल सी ए तेजस को उड़ाने वाली पहली महिला फाइटर। तो तेजस से संबंध है किसका? मोहना सिंह का। और आपके सुखोई एम के थर्टी है उसका संबंध है सुखोई से किसका? भावना कंठ और अवनी चतुर्वेदी का। आप कहोगे कि Sir सलीम इम्तियाजा को आपने ऑप्शन में क्यों रखा है? हाल ही में सलीम इम्तियाजा भी आपकी चर्चाओं के अंदर रही है, इनके बारे में भी पूछा जा सकता है। आपके जो साथियों एम्पायर काउंसिल होती है, उस एम्पायर काउंसिल के द्वारा आई सी सी जो आपके इंटरनेशनल क्रिकेट की जो आपके काउंसिल है, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल आई सी सी, उस आई सी सी के अंदर जो एम्पायर्स को चूज किया जाता है उसमें पाकिस्तान की आपकी सलीमा इम्तियाज को हाल ही में क्या बनाया गया है? एम्पायर बनाया गया है। ठीक है मेरे प्यारे दोस्त, तो पाकिस्तान की आपकी सलीमा इम्तियाज एम्पायर बनी है आई सी सी के अंदर। बाकी भावना कंठ और अवनी चतुर्वेदी का संबंध किससे है? Sukhoi thirty M K one से है। इसको उड़ाने वाली थी अवनी चतुर्वेदी, पहली महिला फाइटर थी जिन्होंने क्या उड़ाया था, ये आपके सुखोई थर्टी उड़ाया था। और तेजस आपके ये भी फाइटर विमान है, इसको उड़ाने वाली आपकी मोहना सिंह है। चलो नेक्स्ट प्रश्न देखो, ओजोन परत के संरक्षण के लिए अंतरराष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? देखो मेरे दोस्त, सितंबर महीने के अंदर जितने भी आपके दिवस मनाए जाते हैं वो सारे के सारे दिवस इस एक ही सवाल के माध्यम से आपके क्लियर हो जाएंगे। चलो नीचे से अपन देखते हैं आपका पांच सितंबर, पांच सितंबर को आप सभी को पता है राष्ट्रीय शिक्षक दिवस मनाया जाता है। कौन सा दिवस? राष्ट्रीय शिक्षक दिवस। बाल गंगाधर तिलक की याद में राष्ट्रीय शिक्षक दिवस मनाया जाता है। कब? पांच सितंबर को। तो ये राष्ट्रीय शिक्षक दिवस हो गया आपका पांच सितंबर। इसके अलावा एक और है आपके सामने पंद्रह सितंबर। पंद्रह सितंबर को मनाया जाता है मेरे प्यारे दोस्त राष्ट्रीय इंजीनियर्स डे, राष्ट्रीय इंजीनियर्स डे। तो ये आपका राष्ट्रीय इंजीनियर्स दिवस कब मनाया जाएगा? पंद्रह सितंबर को। और सोलह सितंबर को मनाया जाता है आपके अंतरराष्ट्रीय ओजोन दिवस। इसके अलावा सत्ताईस सितंबर मैंने आपको बता ही दिया अभी पीछे, विश्व पर्यटन दिवस जो है ये मनाया जाता है सत्ताईस सितंबर को। तो विश्व पर्यटन दिवस के बारे में आपको ध्यान रखना है, राष्ट्रीय शिक्षक दिवस का ध्यान रखना है, राष्ट्रीय इंजीनियर्स दिवस और सोलह सितंबर ओजोन दिवस। ओजोन भी कौन सा? अंतरराष्ट्रीय ओजोन दिवस। भारत व फ्रांस की नौसेना के मध्य किस अभ्यास का बाईसवां संस्करण भूमध्य सागर में आयोजित किया? देखो मेरे प्यारे दोस्त, इस सवाल से आपके तीन तीन कॉन्सेप्ट एक साथ क्लियर हो रहे हैं, तीन तीन चीजें आपको पता चल रही है। वो तीन चीजें कौन सी? एक तो आपसे कह रहा है कि भारत और फ्रांस के मध्य, तो इस सवाल से आपको पता चल जाएगा कि भारत और फ्रांस के मध्य है। दूसरी बात कह रहा है कि नौसेना के मध्य, यानी कि आपको ये भी पता चल गया कि ये जो है नौसेना के मध्य होने वाला आपके कौन सा है, अभ्यास है, नौसेना के मध्य होने वाला है। तीसरी बात आपको कह दी कि इस अभ्यास का बाईसवां संस्करण, यानी कि ये संस्करण भी कौन सा है, ये बाईसवां संस्करण है। और हुआ कहां पर है, ये हुआ आपका भूमध्य सागर के अंदर। तो ये बाईसवां संस्करण भूमध्य सागर में आयोजित किया गया है। ये कौन कौन से या कौन सा है ये, ये है आपका साथियों वरुण। वरुण जो है किस किस के बीच में, भारत और फ्रांस के बीच में नौसेना का एक अभ्यास है जिसका बाईसवां संस्करण कहाँ आयोजित किया गया, भूमध्य सागर के अंदर किया गया। आपको ध्यान रखना है। एक आपके सामने युद्ध अभ्यास, इस युद्ध अभ्यास के बारे में बताऊं थोड़ा सा साथियों आपको, तो युद्ध अभ्यास का हाल ही में जो बीसवां संस्करण है, कौन सा संस्करण, बीसवां संस्करण आयोजित किया गया है युद्ध अभ्यास का। और ये जो युद्ध अभ्यास है कौन कौन से देशों के बीच में होता है, ये होता है आपके भारत और यू एस ए के बीच में, यानी कि भारत और अमेरिका के बीच में होने वाला अभ्यास है आपके युद्ध अभ्यास। एक है आपके अल नजाहा और एक है आपका ईस्टर्न ब्रिज। अल नजाहा जो है साथियों, इसका हाल ही में पांचवा संस्करण है, उसका आयोजन किया गया है। और आपके जो ईस्टर्न ब्रिज है इसका भी पांचवें संस्करण का आयोजन किया गया है। अच्छा, एक चीज आपको ध्यान रखनी है, युद्ध अभ्यास जो है बीसवां संस्करण भारत और यू एस ए के बीच में, इसका आयोजन कहां पर हुआ है, इसका आयोजन हुआ है राजस्थान के बीकानेर में। कहां पर हुआ है, राजस्थान के बीकानेर में। जो फायरिंग रेंज है आपकी, उस फायरिंग रेंज के अंदर युद्ध अभ्यास का आयोजन हुआ है। और युद्ध अभ्यास का संबंध किस किस से है, भारत और अमेरिका से है। मैं सीधा सीधा ही लिख देता हूं आपके सामने, कंफ्यूज नहीं होना है आपको। भारत और अमेरिका के मध्य होने वाला अभ्यास है आपका, और इसका कौन सा संस्करण, बीसवां संस्करण सितंबर माह के अंदर ही आयोजित किया गया है। अल नजाह का पांचवा संस्करण और आपके ईस्टर्न ब्रिज का सातवां संस्करण, ये दोनों कौन कौन से देशों के बीच में होते हैं, ये होते हैं आपके भारत और ओमान के बीच में। तो भारत और ओमान, इन दोनों देशों के बीच में होने वाले जो आपके युद्ध अभ्यास कौन कौन से हैं, एक आपका अल नजाहा है और दूसरा आपका ईस्टर्न ब्रिज है। अल नजाहा का पांचवा संस्करण था, ईस्टर्न ब्रिज का सातवां संस्करण था, भारत और ओमान के बीच में आयोजित किया गया। अगला देखो दोस्त, सुभद्रा योजना का संबंध किस राज्य से है? सुभद्रा योजना के बारे में पूछा है दोस्त। सुभद्रा योजना क्या होती है? देखो, सुभद्रा योजना के बारे में पूछा है कि इसका संबंध किस राज्य से है, तो इसका संबंध है पहली बात तो ओडिशा राज्य से। सुभद्रा योजना के अंदर होता क्या है, अपनी जो इक्कीस साल से लेकर के साठ साल की माताएं बहनें हैं, उन इक्कीस से लेकर के साठ वर्ष की माताओं बहनों को सालाना दस हजार रुपए की राशि प्रदान की जाएगी। सालाना कितनी? सालाना दस हजार रुपए हर महिला को दिए जाएंगे जिसकी भी उम्र इक्कीस साल से लेकर के साठ साल के बीच में है। ओडिशा सरकार की योजना है जिसका नाम है क्या, सुभद्रा योजना। वैसे आपको बताऊं इतिहास में सुभद्रा किसका नाम था, अर्जुन की वाइफ का नाम था सुभद्रा, जो कि कृष्ण भगवान की बहन थी। अगला देखो, प्रधानमंत्री मोदी ने तीन परम रुद्र सुपर कंप्यूटर राष्ट्र को समर्पित किए हैं। कितने कंप्यूटर? तीन कंप्यूटर। कौन से? परम रुद्र सुपर कंप्यूटर। इन कंप्यूटर का नाम क्या है? परम रुद्र सुपर कंप्यूटर है। ये राष्ट्र को समर्पित करें हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने।
ये पूछ रहा है इनको किस जगह तैनात नहीं किया गया, आपसे पूछ रहा है नहीं किया गया, यानी कि कौन सी जगह पर ये तैनात नहीं हुए हैं। इसका मतलब तीन सुपर कंप्यूटर है तो तीन जगह तो तैनात हो गए, चौथी जगह कौन सी है जहां पर नहीं हुए? तो मेरे प्यारे दोस्त पुणे के अंदर स्थापित हुआ है एक कंप्यूटर, एक आपका दिल्ली में हुआ है, एक कलकत्ता में हुआ है। इसका मतलब अहमदाबाद में कोई सा भी कंप्यूटर स्टेब्लिश नहीं हुआ है। और ये मोदी जी ने आपके जो परम रुद्र कंप्यूटर है, ये परम रुद्र कंप्यूटर कितने, तीन कंप्यूटर भारत को हाल ही में सौंपे हैं, जिनमें एक आपका पुणे में है, एक दिल्ली में है, एक कलकत्ता के अंदर है। अगला देखो, भारत रक्षा विमानन प्रदर्शनी का उद्घाटन कहाँ किया गया है? भारत रक्षा विमानन प्रदर्शनी, आपको याद हो दोस्तों, मैंने आपको लास्ट current affairs की क्लास में तरंग शक्ति अभ्यास के बारे में पढ़ाया था, है ना। भारत के सबसे बड़े अभ्यासों में से एक अभ्यास जो आप कह सकते हो मल्टीनेशनल, यानी कि बहुत सारे राष्ट्र आकर के जिसके अंदर पार्टिसिपेट करते हैं, तरंग शक्ति अभ्यास, है ना। ये तरंग शक्ति अभ्यास जो है आपको पता हो, इसका दूसरा जो संस्करण था, दूसरा संस्करण कहाँ होना था? भारत के अंदर राजस्थान में जोधपुर में होना था। तो ये जो आपकी भारत की रक्षा विमान प्रदर्शनी है, इसका उद्घाटन भी जोधपुर में किया गया है। बारह से लेकर के चौदह सितंबर दो हज़ार चौबीस को दो दिनों तक ये प्रदर्शनी चली थी आपकी। और ये तरंग शक्ति अभ्यास हो रहा था जहां पर बहुत सारी कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया था। उस तरंग शक्ति अभ्यास के अंदर ही इसका नाम था तरंग शक्ति चौबीस, चौबीस में होने वाला। इस वजह से वहीं पर क्या किया गया था, इस भारत रक्षा विमान प्रदर्शनी का उद्घाटन किया गया, वहीं पर ये चलाई गई। आगे देखो, भारत की कौन सी lieutenant commander I N S V Tarini पर सवार होकर समुद्री मार्ग से दुनिया का चक्कर लगाएगी? सितंबर महीने में सबसे इंपॉर्टेंट अगर कोई सवाल आपके है साथियों तो ये है भारत की दो बेटियां साथियों, जिसका एक का नाम है रूपा ए, दूसरी का नाम है दिलना के। इन दोनों ने साथियों ये हाल ही में डिसाइड हुआ है कि ये दोनों क्या करेगी, दुनिया का चक्कर लगाएगी, वो भी कैसे, समुद्री मार्ग से दुनिया का चक्कर लगाएगी। यानी कि ये जहाज में बैठेगी, I N S V Tarini पर सवार होगी, यानी कि ये I N S V Tarini नाम की एक जहाज है, उसके अंदर लेफ्टिनेंट कमांडर एक आपकी रूपा ए, रूपा ए जो है इसका संबंध कहां से है, एक आपकी दिलना के है, दिलना के का संबंध है आपका कहां से, केरल से। और रूपा ए का संबंध कहां से है, रूपा ए का संबंध है पुदुचेरी से। ये दोनों की दोनों जो है आपकी लेफ्टिनेंट कमांडर, यानी कि आपके सवाल का राइट आंसर होगा ए एंड बी। ये दोनों आपकी I N S V Tarini पर सवार होकर के पूरी दुनिया का समुद्री मार्ग से चक्कर लगाने वाली है दोस्तों। तो ये आप देख पा रहे होंगे नाविका सागर परिक्रमा सेकंड, यानी कि ये जो परिक्रमा करेगी समुद्री मार्ग की, इसका नाम क्या है, इसका नाम है परिक्रमा का नाविका सागर, नाविका सागर द्वितीय, नाविका सागर सेकंड। ये जो परिक्रमा करेगी नाविका सागर सागर परिक्रमा के नाम से इसको जाना जाएगा, जिसमें रूपा ए पुदुचेरी की, दिलना के केरल की, ये दोनों साथियों आपकी lieutenant commander I N S V Tarini के अंदर बैठ करके क्या करेगी, पूरा का पूरा भ्रमण करेगी दुनिया भर का समुद्री मार्ग से।
चलो अगला सवाल देखो, ई गवर्नेंस पर सत्ताईसवां राष्ट्रीय सम्मेलन तीन से चार सितंबर दो हज़ार चौबीस को कहां आयोजित किया गया? ई गवर्नेंस का मतलब समझते हो प्यारे दोस्त, राजस्थान आपको पता हो तो पहला राज्य बन गया था इलेक्ट्रॉनिक मतलब आपके जो है बजट जो है वो ई बजट जारी करने वाला। ई गवर्नेंस मतलब आपके इलेक्ट्रॉनिक तरीके से कह लो या फिर आपके जो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स होते हैं उन गैजेट्स की सहायता से गवर्नमेंट को चलाया जाएगा, ई गवर्नेंस को चलाया जाएगा, यानी कि आपके कागजी कार्यवाही जो है वो बिल्कुल ही खत्म हो जाएगी। तो ये ई गवर्नेंस पर सत्ताईसवां राष्ट्रीय सम्मेलन हुआ है। कौन सा सत्ताईसवां राष्ट्रीय सम्मेलन कब हुआ था? तीन से चार सितंबर दो हज़ार चौबीस को। तीन से चार सितंबर दो हज़ार चौबीस को। आपसे ये पूछ रहा कहां पर किया गया ये सम्मेलन? किया गया साथियों मुंबई के अंदर। मुंबई में भी कहां पर? महाराष्ट्र के अंदर। ये मुंबई महाराष्ट्र के अंदर इस सम्मेलन का आयोजन किया जाता है। सत्ताईसवें नंबर का नेशनल ई गवर्नेंस कॉन्फ्रेंस होती है। इस सत्ताईसवें नंबर के नेशनल ई गवर्नेंस की थीम क्या थी साथियों? इसकी आपके थीम थी, इसकी थीम थी साथियों आपके विकसित भारत। विकसित भारत के साथ में आपके था सुरक्षा व टिकाऊ ई सेवा, सुरक्षा व टिकाऊ ई सेवा। यानी कि आपके जो सत्ताईसवें नंबर का राष्ट्रीय सम्मेलन हुआ है ई गवर्नेंस के ऊपर, इस सम्मेलन का आयोजन मुंबई महाराष्ट्र के अंदर किया जाता है। इसकी थीम रखी जाती है विकसित भारत सुरक्षित व टिकाऊ ई सेवा, यानी कि आपकी जो ई सेवा दी जाएगी अब, यानी कि कागजी कार्रवाई धीरे धीरे कम होगी। कागज कार्रवाई कम होने से क्या होगा, पेड़ कम काटे जाएंगे, क्योंकि कागज किससे बनता है, पेड़ से ही बनता है, पेड़ की लुगदी से ही कागज बनाया जाता है। तो पेड़ों की कटने की जो कगार कम हो जाएगी और ई गवर्नेंस की ओर बढ़ रहे हैं, यानी कि डिजिटलाइजेशन की ओर जा रही है सरकार भी। ट्वेंटी सेवंथ नंबर का international e governance sorry national जो गवर्नेंस ई गवर्नेंस कॉन्फ्रेंस था आपका, इसका आयोजन मुंबई महाराष्ट्र में हो गया। अगला देखो, एन पी एस वात्सल्य स्कीम की शुरुआत कब की गई, आपसे ये पूछ रहा है। एन पी एस वात्सल्य जो स्कीम है, पहले तो ये जान लो मेरे दोस्त ये होती क्या है। एन पी एस जो वात्सल्य स्कीम है, इस स्कीम के अंदर क्या होता है, इस स्कीम में बेसिकली माता पिता को प्रोत्साहित किया जाता है कि आप क्या करो, आप एक ऐसी पेंशन निधि बनाओ और उस निधि के अंदर आप पैसा जो है वो डालते जाओ ताकि आपके बच्चों का जो आने वाला फ्यूचर है वो सुरक्षित हो। हाल ही में जो दो हज़ार चौबीस पच्चीस का बजट जारी किया गया था, इस चौबीस पच्चीस के बजट में जो अपने भारत की वित्त मंत्री है निर्मला सीतारमन, उन्होंने इंट्रोड्यूस करवाया था एन पी एस वात्सल्य स्कीम से। और इसकी शुरुआत कब की गई, तो शुरुआत की गई अठारह सितंबर दो हज़ार चौबीस को। इस स्कीम में होगा क्या, इस स्कीम में जो आपके अभिभावक है उन अभिभावकों के द्वारा, जो बच्चे के अभिभावक या माता पिता जो भी है उनके द्वारा क्या किया जाएगा, उनके द्वारा इस स्कीम में साथियों इन्वेस्ट किया जाएगा। एक तरीके का ये इन्वेस्टमेंट है। ये इन्वेस्टमेंट किस लिए होगा, ये इन्वेस्टमेंट होगा उनके संतानों का या उनके बच्चों का फ्यूचर फ्यूचर जो है, संतानों का भविष्य सुरक्षित करने के लिए एक निधि बनाई गई है, संतानों का भविष्य सुरक्षित करने के लिए।
चलो आगे देखो, स्वच्छ वायु सर्वेक्षण पुरस्कार दो हज़ार चौबीस के दस लाख से अधिक जनसंख्या की श्रेणी में किस शहर को शीर्ष स्थान मिला है? देखो मेरे दोस्त, सबसे पहले तो आपको ये ध्यान रखना है कि आपके जो ये स्वच्छ वायु सर्वेक्षण पुरस्कार दो हज़ार चौबीस होता है, इसकी अलग अलग श्रेणियां होती है, जिसमें से आपसे पूछ रहा है कि जो दस लाख से अधिक जनसंख्या की श्रेणी है उस श्रेणी के अंदर किसको पुरस्कार मिला है, तो इस श्रेणी में मिला है आपके गुजरात के सूरत को पुरस्कार, जो कि दस लाख से अधिक जनसंख्या की श्रेणी में। अच्छा, कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड ने कौन सा anti submarine warfare shallow watercraft नौ सितंबर दो हज़ार चौबीस को लॉन्च किया है? एक तो डेट आपको ध्यान रखनी है, नौ सितंबर दो हज़ार चौबीस को क्या लॉन्च किया गया है ये साथियों आपके वाटरक्राफ्ट, जिस जिस तरीके से आपके एयरक्राफ्ट होता है, एयरक्राफ्ट क्या काम करता है, एयरक्राफ्ट हवा में उड़ करके दुश्मन के एयरक्राफ्ट को मारने का काम करता है, यानी कि लड़ाकू विमान होता है एक तरीके का। उसी तरीके से ये आपका वाटरक्राफ्ट है, यानी कि लड़ाकू जहाज है, जो कि कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड ने हाल ही में उतारा है साथियों समुद्र के अंदर। किसने? कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड ने। ये पूछ रहा है कौन सा एंटी सबमरीन, एंटी सबमरीन का मतलब क्या हो गया दोस्त मेरे, बहुत सारे जहाज ऐसे होते हैं, जैसा आपका ये समुद्र है, इस समुद्र के ऊपर यहाँ पे जहाज तैर रहा है, तो समुद्र में चलती हुई कोई सी भी पनडुब्बी जो होती है, सबमरीन जिसको बोलते हैं, वो मिसाइल दाग करके क्या कर देगी, उस जहाज को उड़ा देगी। बट ये जो जहाज है साथियों, वॉरफेयर शेलो वाटरक्राफ्ट, ये वाले वाटरक्राफ्ट कैसे है, एंटी सबमरीन है। एंटी सबमरीन मतलब उस सबमरीन से ये नहीं मारा जाएगा, उसके लिए एंटी का काम करेगी। तो एक आपके मालपे और एक मुल्की, ये मालपे मुल्की नाम से दो वाटरक्राफ्ट जो है वो उतारे गए हैं। तो इसका ऑप्शन होगा ए वे बी दोनों। नौ सितंबर दो हज़ार चौबीस को लॉन्च करे हैं कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा। अगला देखो, South Indian International Movie Awards, यानी कि आपके जो साउथ इंडिया का इंटरनेशनल मूवी अवार्ड है, मैंने आपको बताया था कहां पर हुआ था, यू एस ए दुबई के अंदर। इसका आयोजन कहां पर किया गया था, यू एस ए दुबई के अंदर किया गया था। भारत के अंदर जो साउथ मूवीज आती है, साउथ इंडियन मूवीज, उस साउथ सिनेमा का, साउथ इंडियन सिनेमा का सबसे बड़ा अवार्ड है ये South Indian International Movie Award दो हज़ार चौबीस में किस अभिनेत्री को सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री, वो भी आलोचक कैटेगरी के अंदर जीता है, तो ये आपके जीता है साथियों ऐश्वर्या राय बच्चन ने। ऐश्वर्या राय बच्चन को यू एस आपकी जो यू ए ई, देखो मैंने यू एस ए लिख दिया आपके सामने, यू ए ई यूनाइटेड अरब अमीरात, जो कि दुबई जिसकी राजधानी है, दुबई के अंदर आपके सीमा का आयोजन किया जाता है और यहाँ पे आलोचक सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री आलोचक कैटेगरी के अंदर ऐश्वर्या राय बच्चन को सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड मिलता है। अगला है, संयुक्त राष्ट्र महासभा के सेवेंटी नाइन्थ नंबर के सत्र में किस देश को यू एन यानी कि यूनाइटेड नेशन यू एन का पूर्ण सदस्य न होने के बावजूद सदस्य देशों के साथ में स्थान दे दिया गया। संयुक्त राष्ट्र महासभा के बारे में जानते हो साथियों आप, संयुक्त राष्ट्र महासभा यूनाइटेड नेशन जो आपके जिसके अंदर यूनाइटेड नेशन के अंदर जिसको आप संयुक्त राष्ट्र के नाम से जानते हो, इसमें टोटल एक सौ तिरानवे कंट्रीज है। इन एक सौ तिरानवे कंट्रीज में से ऐसा एक देश जो कि स्थायी सदस्य नहीं है, यानी कि यू एन का पूर्ण सदस्य नहीं है, पूर्ण सदस्य नहीं होने के बावजूद भी उसको सदस्य देशों के साथ में स्थान दिया गया है, वो देश थे आपका कौन सा, फिलिस्तीन। यानी फिलिस्तीन जो है यू एन का स्थायी मेंबर नहीं है, पूर्ण मेंबर नहीं है, उसके बावजूद भी उसको सदस्य देशों के साथ स्थान मिल गया है। फिर कंप्लीट होते हैं आपके।
अच्छा, एक और बच गया आपके, पच्चीसवें अंतर्राष्ट्रीय भारतीय फिल्म अकादमी पुरस्कार समारोह की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? तो ये मेजबानी करेगा आपका प्यारा जयपुर। ठीक है प्यारे दोस्त, तो ये होते हैं यहाँ पर आपके कंप्लीट सवाल। यहाँ पर हमने कोशिश करी है सितंबर महीने के आपका कंप्लीट जो current affairs है नेशनल और इंटरनेशनल का, वो सारा का सारा कवर करने की। आप लोगों के कुछ भी डाउट तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे पूछ सकते हो, आपके कोई सुझाव हो वो मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। बाकी अब अपन मिलेंगे राजस्थान की जो आपकी है सितंबर महीने की current affairs की क्लास, उसमें। तब तक आप अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और पढ़ते रहिए। धन्यवाद।